नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel the life solution पर। मैं रामचंद्र अणु आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आपको पता है पशु परिचर है, उसके अलावा यानी कि अन्य जैसे LDC की बात करूं, कनिष्ठ सहायक की बात करूं, अन्य भर्तियां भी बहुत सारी राजस्थान में आई है और उन सभी के अंदर अगर मैं बात करूं तो आपकी क्या है, General Science आती है। तो General Science की हम पहली क्लास लेकर आए, इसके अंदर हम ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे और ये क्लास है आपकी कंटिन्यू यानी कि शाम को आठ बजे होगी, जिसके अंदर आप सभी साथी जुड़ें। तो आज की क्लास के अंदर यानी कि हम सामान्य जो कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उन पे चर्चा करेंगे और फिर आपकी अगर जैसे इच्छा हो, आपको लगे कि मेरे को टॉपिक वाइज पढ़ना है तो वो भी आप कमेंट में कर दीजिए। फिर अपने क्या इस science की क्लास है इसको अपने टॉपिक वाइज शुरू कर देंगे। अभी मैं आपके लिए आज की पहली क्लास में कुछ महत्वपूर्ण ट्वेंटी क्वेश्चन लेकर आया हूँ, उन पर हम चर्चा करेंगे आज की क्लास में। तो चलिए बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं। चलिए अभी पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, यानी कि क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्न में से अगर बात करें तो इनमें से कौन सा है जो आपका क्या है, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है। तो यहाँ पर अगर बात करें तो जल में घुलनशील विटामिन की जब मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर आपके सामने यानी कि ऑप्शन है ए, बी, ई और डी। तो जल में घुलनशील विटामिन की मैं बात करता हूँ तो विटामिन कौन कौन से होते हैं, विटामिन बी और सी होते हैं, ये दोनों क्या होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन कौन सा है, बी। उसके अलावा अगर मैं बात करूँ आपके विटामिन ए, डी और ई व के, ये चारों विटामिन होते हैं वो क्या है, जल में अघुलनशील होते हैं। बी और सी विटामिन होते हैं, ये दो विटामिन होते हैं वो क्या आपके जल में घुलनशील होते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एंजाइम दूध के पाचन में सहायता करता है। इनमें से कौन सा एंजाइम होता है दूध के पाचन में सहायक है, लाइसोजाइम, टाइलिन, रेनिन और पेप्सिन। तो दोस्तों अगर बात करें दूध के यानी कि दूध का पाचन करने में कौन सा एंजाइम हमारी सहायता करता है, तो इसमें अगर बात करें तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या जाएगा, रेनिन जाएगा। ठीक है, अब रेनिन एंजाइम की बात करें तो रेनिन एंजाइम है वो आपका क्या है, हमारा जो अमाशय होता है और अमाशय से क्या है एक रस का सिक्रेशन होता है जिसे क्या कहते हैं, जठर रस कहते हैं। कौन सा रस कहते हैं, जठर रस कहते हैं या गैस्ट्रिक जूस कहा जाता है। तो इस जठर रस या गैस्ट्रिक जूस से कौन से एंजाइम का सिक्रेशन होता है, रेनिन एंजाइम का सिक्रेशन होता है और ये किसका पाचन करता है, दूध का पाचन करने में हमारी सहायता करता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, तीन नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है निम्न में से कौन सा एंजाइम वसा का पाचन करता है भाई। इनमें से कौन सा एंजाइम है जो वसा का पाचन करता है, एमाइलेज, पेप्सिन, रेनिन और लाइपेज। तो ऐसे तुरंत आप निका यानी कि यहाँ पर काट सकते हो, रेनिन है ये तो अभी हमने पढ़ा है, दूध का पाचन करता है। पेप्सिन की बात करें, पैसे पेप्सिन पैसे प्रोटीन का पाचन करता है। उसके बाद में अगर बात करें अमाइलेज, अमाइलेज कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, यानी कि अमाइलेज है वो किसका पाचन करता है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है।
उसके अलावा अगर बात करें यहाँ पर आपका क्या है, जो लाइपेज है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। लाइपेज किसका पाचन करता है? आपके वसा का पाचन करने का काम करता है दोस्तों, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। निम्न में से किस किसमें भोजन का पाचन होता है, यानी कि हमारे भोजन का पाचन होता है, मनुष्य के अंदर जो भोजन का पाचन होता है वो किसमें होता है? बड़ी आंत में, छोटी आंत में, अमाशय में या विलाई के अंदर। तो यानी कि अगर बात करें दोस्तों मनुष्य के अंदर जो यानी कि भोजन का पाचन होता है वो किसमें होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, यानी छोटी आंत के अंदर होता है। किसमें होता है? छोटी आंत में। उसके बाद में अगर बात करें एंजाइम होते हैं भाई, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूक्ष्म जीव, प्रोटीन, अकार्बनिक यौगिक या फंगस। तो अगर बात करें एंजाइम होते हैं वो क्या होते हैं? एक प्रकार के प्रोटीन होते हैं, और ये क्या है, इन्हीं के द्वारा यानी एंजाइम के होते हैं, यही क्या करते हैं, भोजन का पाचन करने में हमारी सहायता करते हैं। यानी भोजन का पाचन कौन करते हैं, तो आपको याद रखना एंजाइम होते हैं जो भोजन का पाचन करते हैं, और ये एक प्रकार के क्या होते हैं, प्रोटीन होते हैं भाई। क्वेश्चन नंबर छः की बात करें, रेशम कीट का पालन कहलाता है, apiculture, sericulture, silviculture, pisciculture. Apiculture की बात करें तो एपीकल्चर होता है मधुमक्खी पालन, यानी मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर के नाम से जाना जाता है। अगर बात करें एपीकल्चर की तो एपीकल्चर हो जाएगा आपका, यानी कि मधुमक्खी पालन हो जाएगा। और सेरीकल्चर की बात करें रेशम कीट पालन हो जाएगा, तो हमसे यही पूछा गया है। सिल्वीकल्चर की बात करें तो आपके जो क्या है जंगली पौधे होते हैं उनसे संबंधित। पीसीकल्चर की बात करें तो आपका क्या है मछली पालन हो जाएगा, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सात, निम्न में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है? मगरमच्छ, कछुआ, घड़ियाल या गंगा डॉल्फिन। तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव पूछा है तो आपको पता है राष्ट्रीय जलीय जीव है वो कौन सा है हमारा, यानी कि गंगा डॉल्फिन है। कब घोषित किया गया था? 2009 के अंदर। यानी गंगा डॉल्फिन को क्या है, कब घोषित किया गया था? 2009 में घोषित किया गया था। तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है वो कौन सा आपका, यानी कि गंगा डॉल्फिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आठ, मच्छरों के जैविक नियंत्रण के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? जैविक नियंत्रण के लिए डीडीटी, गंबूशिया, तेल, वैसलीन। तो अगर बात करें एक मछली की प्रजाति होती है जिसका नाम क्या होता है, गंबूशिया प्रजाति होता है, और इसका यूज किया जाता है यानी कि मच्छरों का कंट्रोल करने के लिए, या हम कह सकते हैं जैविक की बात करें, जैविक नियंत्रण करने के लिए किसका यूज करते हैं, गंबूशिया, यानी कि ये क्या होती है, मछली की प्रजाति होती है, फिश की एक स्पीसीज होती है। क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं, आनुवांशिकता यानी जेनेटिक्स शब्द किसने दिया था? मॉर्गन, मेंडल, बेटसन और जॉनसन। अगर बात करें यहाँ पर आपसे पूछे कि father of genetics, father of genetics यानी आनुवांशिकता के जनक, तो आपका याद रखना यानी कि आनुवांशिकता के जनक है वो किसे कहा जाता है, मेंडल को कहा जाता है। परंतु क्वेश्चन में हमसे पूछा है आनुवांशिकता शब्द किसने दिया, तो याद रखना शब्द है वो सबसे पहले किसने यूज किया था, बेटसन ने यूज किया था। शब्द है वो सबसे पहले बेटसन ने यूज किया था, परंतु फादर ऑफ जेनेटिक्स है वो किसे कहा जाता है, मेंडल को कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर दस की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, फफूंद के अध्ययन को कहते हैं भाई, यानी कि फफूंद का अध्ययन होता है उसको किस नाम से जाना जाता है। मर्मिकोलॉजी अगर बात करें तो मर्मिकोलॉजी होता है आपका चींटियों का अध्ययन, यानी कि मर्मिकोलॉजी की बात करें तो ये आपका क्या होता है, चींटियों का अध्ययन। चींटी आप जानते हो, तो चींटियों के अध्ययन को क्या कहते हैं, मर्मिकोलॉजी कहते हैं। एंटमोलॉजी कीटों के अध्ययन को कहा जाता है। एंटमोलॉजी किसके अध्ययन को कहते हैं, कीटों के अध्ययन को कहते हैं। फाइकोलॉजी की बात करें, फाइकोलॉजी आपका फफूंद का हो जाएगा। माइकोलॉजी की बात करें तो आपका यानी कि जो कवक होते हैं, कवकों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, माइकोलॉजी कहा जाता है भाई। ठीक है, तो ये सारे याद रखने। चींटियों के अध्ययन को मर्मिकोलॉजी कहते हैं, कीटों के अध्ययन को एंटमोलॉजी कहा जाता है, फफूंद के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है और माइकोलॉजी यानी कि कवक के अध्ययन को कहा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट बात करें अपने, निम्न में से कौन सा टेस्ट हैजा रोग का पता लगाने के लिए किया जाता है, यानी हैजा रोग का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं। सबसे पहले अगर बात करें मॉन्टेक्स टेस्ट, मॉन्टेक्स टेस्ट है आपका, यानी कि मॉन्टेक्स टेस्ट का यूज किया जाता है टीबी रोग का पता लगाने के लिए। कौन से रोग का पता लगाने के लिए, टीबी रोग का। एलिसा टेस्ट की बात करें तो आपका जो एड्स रोग होता है, एड्स रोग का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं, एलिसा टेस्ट करते हैं। विडाल टेस्ट की बात करें तो आपका जो टाइफाइड होता है, यानी टाइफाइड रोग की बात करें, टाइफाइड रोग का पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट करते हैं, विडाल टेस्ट करते हैं। और हैजा का यानी कि पता लगाने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है, स्टूल टेस्ट किया जाता है। तो याद रखना है मॉन्टेक्स टीबी के लिए, एलिजा एड्स के लिए, और स्टूल टेस्ट होता है वो आपका यानी कि हैजा के लिए, और विडाल टेस्ट है उसका यूज किसके लिए किया जाता है, टाइफाइड के लिए किया जाता है। नेक्स्ट अगर बात करें अपने, कुनैन एक औषधि है, यह पादप के किस भाग से प्राप्त होती है, पत्तियां, फल, जड़, तना व शाखाओं की छाल से। तो याद रखना है यानी कि जो कुनैन है वो ये एक औषधि होती है और ये मुख्य रूप से यानी कि अगर बात करें तो कौन से रोग में काम में ली जाती है, आपके मलेरिया रोग में काम में ली जाती है। कौन से रोग में काम में ली जाती है, मलेरिया रोग में काम में ली जाती है। और मलेरिया रोग के अंदर काम में ली जाती है और इसको किससे प्राप्त किया जाता है, तना व शाखाओं की छाल से प्राप्त किया जाता है। तो ये याद रखना है भाई। आपको कमेंट में बताना है मलेरिया रोग होता है वो किसके द्वारा होता है, यानी मलेरिया रोग का कारण क्या होता है, कवक होता है, जीवाणु होता है, विषाणु होता है या प्रोटोजोआ है, ये कमेंट में बताना है आप, आपको कि मलेरिया रोग किसके द्वारा होता है। नेक्स्ट अपने बात करें अफ्लाटॉक्सिन विष किससे बनता है, तो याद रखना अफ्लाटॉक्सिन की बात करें विषाणु, कवक, शैवाल और जीवाणु। तो यानी कि अफ्लाटॉक्सिन जो विष होता है वो हम किससे प्राप्त होता है, कवक से प्राप्त होता है। एक कवक होता है जिसका नाम क्या होता है, एस्परजिलस, एस्परजिलस फ्लेवस। तो इसके द्वारा यानी कि ये अफ्लाटॉक्सिन होता है, एक प्रकार का जहर होता है जो बनता है किसके, कौन बनाता है इसको, एस्परजिलस फ्लेवस नाम का कवक बनाता है। और किस में बनता है, कौन से प्लांट में बनता है, तो आपको याद रखना है मूंगफली में बनता है। ठीक है, मूंगफली आपने खाई हुई कई बार, यानी कि मूंगफली खाने के बाद में हमारा मुंह खराब हो जाता है, वो किसकी वजह से होता है, इसी अफ्लाटॉक्सिन की वजह से होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है?
यानी विटामिन डी। तो अगर बात करें बेरी बेरी रोग होता है, ये विटामिन बी की कमी से होता है, टीबी होता है बैक्टीरिया के द्वारा होता है। रिकेट्स की बात करें, रिकेट्स होता है ये विटामिन डी की कमी से होता है। रिकेट्स का मतलब होता है हड्डियों होती है वो क्या होती है, टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, यानी कि जो हमारी बोन्स होती है उनकी स्ट्रक्चर होती है वो क्या है, बिग बो जिग जैग स्ट्रक्चर हो जाती है, यानी टेढ़ी मेढ़ी हड्डियाँ हो जाती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और अपने चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें भाई। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पेयजल में कॉपर का अधिकतम सांद्रता है वो प्रति एम एल यानी कि एक लीटर पानी के अंदर कितनी होनी चाहिए, कितनी एम एल होनी चाहिए। तो अधिकतम अगर बात करें सांद्रता है वो आपकी कितनी हो सकती है, दो एम एल तक हो सकती है। कितनी हो सकती है, दो एम एल तक। तो यानी कि जो पेयजल होता है, पीने योग्य जो पानी होता है उसमें यानी कि कॉपर की सांद्रता है वो अधिकतम क्या है, दो एम एल तक हो सकती है एक लीटर पानी में। नेक्स्ट अगर बात करें, सोल्डर किन दो धातुओं से बना मिश्र धातु है, यानी जब दो धातुओं को क्या है आपस में मिलाया जाता है तो यानी कि जो नई धातु बनती है उसको क्या कहते हैं अपने, यानी मिश्र धातु कहते हैं या एलोय कहा जाता है। तो ये एलोय है वो किस किस से बनी होती है, तो याद रखना है यानी कि ये किससे बनी होती है, शीशा और टिन से बनी होती है। किससे बनी होती है, शीशा और टिन से बनी होती है। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात कर लेते हैं। निम्न में से कौन सी गैस जिसे एक्वा लंग्स में गोताखोरों द्वारा सांस लेने में ऑक्सीजन में मिलाई जाती है, यानी सामान्य आपको पता है कि हम क्या है जो श्वसन के अंदर गैस काम में ली जाती है वो कौन सी होती है, ऑक्सीजन होती है। परंतु जो गोताखोर होते हैं वो यानी कि समुद्र के अंदर जाते हैं तो वो कौन सी गैस है जो ऑक्सीजन के साथ में मिलाई जाती है, मीथेन, नाइट्रोजन, हीलियम और हाइड्रोजन। तो याद रखना है यानी कि हल्की गैस कौन सी होती है, हीलियम होती है, तो हीलियम को मिलाया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पर खाना पकाने के लिए तेल वनस्पति घी में किस प्रक्रिया के द्वारा बदला जाता है, यानी खाना पकाने के लिए तेल वनस्पति घी में आपने सुना होगा जैसे डालडा घी आता है वो आपका वनस्पति घी होता है, तो डालडा घी है वो बनाने के लिए जो प्रक्रिया होती है उसको किस नाम से जाना जाता है, तो आपको याद रखना है इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, हाइड्रोजनीकरण कहते हैं। किस नाम से जाना जाता है, हाइड्रोजनीकरण के नाम से जाना जाता है दोस्तों। नेक्स्ट अगर बात करें किडनी की मूलभूत इकाई होती है, बेसिक यूनिट क्या होती है, एल्वियोली, नेफ्रॉन, न्यूरॉन, ऑप्टिक। तो याद रखना है यानी कि एल्वियोली होती है वो क्या है, अगर बात करें एल्वियोली होती है वो आपके जो लंग्स होते हैं, लंग्स की मूलभूत इकाई होती है उसका नाम क्या होता है, एल्वियोली होता है। ठीक है, यानी लंग्स या फेफड़ों की मूलभूत इकाई होती है उसका नाम क्या होता है, एल्वियोली होता है। वहीं अगर बात करें नेफ्रॉन, ये आपकी किडनी की मूलभूत इकाई होती है। न्यूरॉन की बात करें तो आपका नर्वस सिस्टम होता है यानी तंत्रिका तंत्र होता है उसकी मूलभूत इकाई होती है। ऑप्टिक की बात करें ये आपके जो आई होती है उनसे संबंधित है भाई। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस, निम्न में से किसमें बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, यानी कि क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है वो इसमें से किसमें पाया जाता है, अमीबा, कॉकरोच और केंचुआ। तो अगर बात करें जो केंचुआ होता है इसमें यानी कि आपका कैसा सर, सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है, यानी।